कॉंग्रेस की मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रही है एक और जहां राहुल और प्रियंगा गांधी पांच राजों में होने वाले विधान सभा चुनाव की तैयारियों में जुटी है तो वही कॉंग्रेस के ही कुछ सीनियर नेता पार्टी को पलीता लगाने में जुटे है हाल ही में गुलाम नभी आजाद समेथ कॉंग्रेस के कुछ सीनियर नेता जम्मू में पार्टी नेत्रेतु के खिलाफ मोर्चा खोलते नजर आये थे ऐसे में ये जानना जरूरी है कि आखिर जी टुएंटी थी के नेता बागी तेवर क्यों अपनाए हुए है दरसल कॉंग्रेस की भीतरी घमासान के बीच ये कहा जा रहा है कि जी टुएंटी थी में शामिल नेता नेत्रेतु पर सवाल इसलिए खड़े कर रहे हैं क्योंकि इन में से कई नेताओं को कही भी उचित जगह नहीं दी गई है जी टुएंटी थी में शामिल गुलाम नभी आजाद, कपिल सिबल और आनंद शर्मा जैसे बड़े नेताओं के तीखे वार के बाद अब पार्टी में गांधी परिवार के करीबी नेता दबी जुबान से आरोप लगा रहे हैं कि ये नेता इसलिए ऐसा कर रहे हैं क्योंकि इन में से जादतर नेता इस बात से नाराज हैं कि इन्हें इनकी मर्जी के मताबिक पद नहीं दिये गए गाधी परिवार के गरीबी सूत्रों का आरोप है कि घुलाम नभी आजाद इस बात से नाराज है कि उन्हें राजसभा का कारेकाल खत्म होने के बाद पार्टी ने फिर से राजसभा नहीं बेजा महिसूत्रों का आरोप है कि राजे सभा में विपक्ष के उपनेता आनंद शर्मा उमीद लगाए बैठे थे कि आजाद के बाद नेता विपक्ष उन्हें बनाया जाए मगर पार्टी ने ऐसा ना करके मलिकारजुन खड़गे को ये जिम्मेदारी सौप दी और यही बात आनंद शर्मा को नागवार गुजरी कॉंग्रेस सूत्रों की माने तो कपिल सिबल इस बात से नाराज हैं कि उन्हें संगठन में कोई बड़ी जिम्मेदारी नहीं दी गई तो मनीश्टिवारी को उम्मीद थी कि पूर्व केंद्री मंत्री के नाते लोकसभा में नेता की जिम्मेदारी पार्टी उन्हें देगी मगर ऐसा नहीं हुआ पार्टी ने उस वक्त भी ये जिम्मेदारी मरीश तिवारी को ना दे कर पश्चिम बंगाल से सीनियर सांसद अधीर रंजन चौधरी को दे दी थी खबर है कि मरीश तिवारी के तेवर तब से ही तल्क है अगर बात की जाए हर्याना के पूर्व मुख्यमंतरी भूपेंदर सिंग हुद्दा की तो खबर के मताबिक हुद्दा कुमारी शेलजा को हर्याना प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष बनाये जाने से खासा नाराज है वही कॉंग्रेस सूत्रों की माने तो संदीब दिक्षित लंबे समय से इस बात से खफा है कि ना तो राहुल गांधी की टीम में उन्हें जगह मिली और ना ही दिल्ली की राजुनीती में अजय माकन के रहते पार्टी ने उन्हें तवज्जो दी कुल मिलाकर कॉंग्रेस में गांधी परिवार के करीबी सूत्रों ने अब G23 को निशाने पर लेना शुरू कर दिया है और सीधा आरोप लगा रहे हैं तकरीबन सभी अन्देखी से नाराज हैं और इसी वजह से पार्टी नित्रित्व को निशाना बना रहे हैं Bureau Report